Hello everyone, welcome to my channel. और काफ़ी दिन से वीडियो लेट आ रही थी क्योंकि मेरी कुछ थोड़ी सी तबीयत ख़राब हो चुकी थी, इस वजह से थोड़ी वीडियो लेट आ रही थी। और आज मैं आपको सारा का सारा सच बताने वाला हूँ कि मैंने एक शॉर्ट डाला था जो कि एक Piranha fish के ऊपर था, जिसमें बहुत सारी ऑस्कर्स थी और उसमें एक पिराना था। और काफ़ी लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि आप एक फ़िश को मार रहे हैं और सिर्फ और सिर्फ Views K Liye मार रहे हैं। तो मैं आपको वो वाला वीडियो दिखाता हूँ, पहले आप वो वाला वीडियो देख लीजिए, उस वीडियो में क्या था और वो कहाँ की है वो आगे मैं बताऊँगा, सब आपको पूरी सच्चाई बताने वाला हूँ। तो ये देखिए वीडियो, ये थी वो वीडियो, देख सकते हैं इसमें बहुत सारे ऑस्कर फिश है और उसमें एक पिराना थी जो कि अरे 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 हमारी आरटीसी देख सकते हैं। तो वो एक पिराना थी और उसे बहुत सारे ऑस्कर्स मार रहे थे। और वो वीडियो कहाँ की है, वो मेरे घर की वीडियो नहीं है, ना ही हमने इतनी सारी ऑस्कर लाई है और ना ही वो पिराना हमारी है। वो पिराना थी एक शॉपकीपर की। मैं बहुत सारे शॉप विज़िट करता रहता हूँ, तो मैंने देखा कि वहाँ पे एक पिराना थी जहाँ की बहुत सारे ऑस्कर्स थे। तो मैं उसकी वीडियो आप लोगों को दिखाना चाहता था कि देख सकते हैं कि शॉपकीपर वाले कितने ज़्यादा, कि बहुत ही ज़्यादा केयरलेस हो सकते हैं कि वो कोई भी फ़िश को कहीं भी डाल दे रहे हैं। मैं ये दिखाना चाहता था आपको उस वीडियो में, लेकिन आप लोगों को लगा कि वो फ़िश मेरी है और मैं सिर्फ इस Views K Liye उस वीडियो को डाल रहा हूँ और मैं जानबूझ के उसे निकाल नहीं रहा हूँ मैं, लेकिन सच्चाई कुछ और ही है, मैं आपको सच्चाई बताने वाला हूँ। सो शुरू से मैं बताता हूँ आपको। मैं एक शॉप में गया, वहाँ पे मैं जाके मैं अपनी मछली देख रहा था, लेकिन वो मछलियाँ मुझे मिली नहीं जो मुझे चाहिए थी। लेकिन मैंने देखा कि वहाँ पे एक बहुत सारी ऑस्कर्स वाले टैंक थे और मैंने देखा उसमें एक बहुत अजीब सी एक मछली थी जो कि पिराना थी, वो जो ऑस्कर्स उसे बहुत ज़्यादा बाइट कर रहे थे। तो मैंने सोचा कि मैं उसका वीडियो बना के आप लोगों को दिखाऊं कि किस तरीके से वो केयरलेस होती है और ऑस्कर कितना ज़्यादा एग्रेसिव हो सकता है अगर आप उसे दूसरे फ़िश के साथ रखेंगे तो। सोच सकते हैं पिराना एक बहुत ज़्यादा खतरनाक मछली होती है, लेकिन फिर भी ऑस्कर ने उसका क्या हाल कर दिया आप लोगों ने देखा ही होगा उस वीडियो पे। लेकिन उसके बाद क्या हुआ वो मैं बताता हूँ आपको। जब मैंने वीडियो बनाया उसके बाद मैंने उस शॉपकीपर से कहा कि भाई आप इसे दूसरे टैंक में रख दीजिए क्योंकि ये यहाँ मर जाने वाली है। तो वो कह रहा था कि आ, कुछ नहीं होता, ये आ, बहुत ऐसे ही कर रहे हैं, लेकिन अब वो नहीं काट रहे। पहले मैं इसे दूसरे टैंक में रखा था लेकिन वहाँ भी उसे काट रहे थे, लेकिन ऑस्कर के टैंक में डाला तो वो उसे काट नहीं रहे थे। तो मैंने उसे कहा कि भाई देखो ये ऑस्कर अभी भी काट रहा है उसे, तो आप उसे हटा के दूसरे टैंक में रख दीजिए। तो ये सब चलता रहा। तो फिर उसने शॉपकीपर ने लास्ट में माना कि चलिए मैं रख देता हूँ अलग से, क्योंकि वो फ़िश मरने ही वाली थी बहुत ज़्यादा। उसका देख सकते हैं आप, वो उसकी आँख भी ख़राब हो चुकी थी, उसके स्केल्स पूरे हट गए थे और कि छोटी सी थी। अगर आप पिराना को ग्रुप में रखेंगे तो वो बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो सकती है, लेकिन वो अकेली थी और ऑस्कर इतने सारे थे, तो इसलिए उस पिराना को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही थी। लेकिन फाइनली आखिरी में वो शॉपकीपर ने उसे दूसरे टैंक में डाल दिया और उसके बाद मैं वो शॉप गया नहीं, तो मुझे आइडिया नहीं कि उसका क्या हाल हुआ होगा।
तो यही था पूरा सच्चाई, क्योंकि मुझे बहुत सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि भाई आपने Views K Liye इतना सारा उसे मार दिया, या फिर आप Views K Liye सिर्फ ये सब करते हैं, मछली की जान लेते हैं। तो भाइयों ऐसा बिल्कुल नहीं है कि मैं मछलियों की जान लेता हूँ, मैं सिर्फ वीडियो बना रहा था, मैं आप लोगों को दिखा सकूँ कि ऐसा बिल्कुल ना करें आप लोग, क्योंकि शॉपकीपर वाले बहुत ज़्यादा केयरलेस होते हैं कि वो कोई भी मछली किसी के भी साथ दे सकते हैं। और इनफैक्ट मैं जब इस हॉबी में नया था तो शॉपकीपर वाले ने मुझे टैंक मेट वाली मछली दी ही नहीं, जो किसके साथ कंपेटेबल हो सकती है वो वाली मछली दी नहीं। उसने ऑस्कर के साथ मुझे गोल्ड फिश रखने को कह दिया था पहली पहली बार, और मैंने रखा भी था। तो बाद में सब समझ आता है कि ये बहुत ज़्यादा गलत चीज़ है, अगर आप सही टैंक मेट नहीं चूज़ करेंगे तो आपकी फ़िश की जान जा सकती है। तो सेम वहाँ भी वैसे ही हुआ, इसलिए मैंने उसे कहा कि आप जल्दी से हटा दीजिए उसे, नहीं तो वो फ़िश मर जाएगी। तो फिर आखिरी में उसे हटा दिया। तो आप लोग इतना ज़्यादा कमेंट ना करें कि वो भी गलत गलत कमेंट ना करें, क्योंकि मैंने उस मछली को बिल्कुल भी ऐसा कुछ नहीं किया कि मैं जानबूझ के उसमें टैंक में रखवाया और उसकी वीडियो बनाई, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। वो पहले से वहीं थी, मैंने उनसे जाके बताया कि भाई ऐसा मत करो, क्योंकि उनके इतनी सारी मछलियाँ रहती है तो वो कितनों पे ध्यान देंगे, उनको खुद नहीं पता रहता है कि कौन सी मछली कहाँ पे है। तो इसीलिए नॉलेज का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, कौन सी फ़िश किसके साथ रह सकती है, और उनकी हालत को तो देख के समझ आ ही जाना चाहिए था, लेकिन फिर भी उसे बिल्कुल समझ नहीं आया। तो फिर मैंने उसे समझाया, और बस मुझे मुझसे ये गलती हुई कि मैं उस वीडियो जब वो फ़िश निकाल रहे थे तब की मैं वीडियो नहीं बना पाया, तो आपको साफ क्लियर हो जाता। लेकिन क्या करें, मुझे लगा कि आप लोग समझ सकते हैं कि मैं क्या हूँ, मैं कैसा हूँ, और मैं मछलियों को मारता नहीं अपने Views K Liye। तो यही आप लोग से कहना था। और अभी बहुत दिन से वीडियो आ भी नहीं थी क्योंकि मेरी तबीयत थोड़ी ख़राब हो चुकी है, आपको आवाज़ से लग ही रहा होगा। तो यही मैं आपको बताना चाहता था कि वो वीडियो मैंने नहीं डाली है, मैंने डाली है लेकिन वो मछली मैंने नहीं डाली उस ऑस्कर टैंक में, वो पहले से वही थी। मैंने उसे जाके बताया कि आप ऐसा मत करिए और ये सब हुआ। तो आप लोग समझते हैं मुझे तो ज़रूर मुझे सपोर्ट करें, और जो लोग नहीं समझ रहे तो उनको मैं क्या ही बोल सकता हूँ, बस मैं उन्हीं के लिए वीडियो बना रहा हूँ जो मुझे नहीं समझते हैं। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो पे। मैं सिर्फ यही बताना चाहता था आपको कि सबको सब चाहिए, सब पता चल जाए। तो कमेंट करके बताना कि आपको क्या लगता है। और वो शॉपकीपर ने निकाल दिया है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मैं जब भी जाऊंगा तो मैं नेक्स्ट टाइम उसे ज़रूर पूछूंगा कि पिराना है कहाँ और कैसा चल रहा है सब चीज़। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।